Exercise 14.1 question number 8. A class teacher has following absentees record of 40 students of a class for the whole term. Find the mean number of days a student was absent. किसी कक्षा अध्यापिका ने पूरे सत्र के लिए अपनी कक्षा के 40 विद्यार्थियों की अनुपस्थिति निम्नलिखित रूप से रिकॉर्ड की है। विद्यार्थी जितने दिन अनुपस्थित रहा उसका माध्य ज्ञात कीजिए। अब यहाँ ने अपने मर्जी से आपने तीनों मेथड कराएँगे हम आपको। सबसे पहले हम आपको directmethod कराते हैं। उसके लिए हम देखिए सबसे पहले टेबल बना लेते हैं बच्चों। सबसे पहले ये directmethod, प्रत्यक्ष विधि। बच्चों ये हमारे पास क्या है, एफ आई, फिर हम निकालेंगे एक्स आई और यहाँ फाइंड आउट करेंगे एफ आई एक्स आई। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास डिफरेंस जो है वो height of classinterval same नहीं है, इसलिए हमें अलग-अलग का निकालना पड़ेगा। ये थ्री, सिक्सटीन का हाफ एट, ये आ गया ट्वेंटी फोर, इसका हाफ ट्वेल्व, ये आ जाएगा हमारे पास थर्टी फोर, इसका हाफ सेवनटीन, और ये आ जाएगा हमारे पास फोर्टी एट, फोर्टी एट का हाफ ट्वेंटी फोर, और ये आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी सिक्स, इसका हाफ थर्टी थ्री, ठीक है, और ये आ जाएगा हमारे पास थर्टी नाइन। अब यहाँ पे देखिए क्योंकि इनमें डिफरेंस सेम नहीं है इसलिए हम इनको अलग-अलग तरीके से निकाल कर देखेंगे, ठीक है। अब इनको दोनों को मल्टीप्लाई करना है हमारे पास थर्टी थ्री, ये आ जाएगा eighty, eighty four, sixty eight, ninety six, ninety nine, thirty nine. इनको ऐड कर लेते हैं। देखिए नौ, नौ अठारह और छः चौबीस और बारह छत्तीस और तीन उनतालीस का नौ तीन और तीन छः और छः बारह, बारह अठारह तीस और सोलह छियालीस और ये तीन उनचास, और इनका टोटल हमें दिया है बच्चों फोर्टी। हमें एक्स बार निकालना है, sigma F I X I upon sigma F I, four double nine upon four zero. Calculate करने के लिए हमने पहले टेन यहाँ से डेसिमल में कन्वर्ट कर दिया और फोर से इसका डिवाइड किया। देखिए फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, बचा वन, नाइनटीन और फोर फोर जा सिक्सटीन, थ्री थर्टी, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, टू।
ट्वेंटी और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। और आंसर अगर करेक्ट निकालेंगे तो ट्वेल्व पॉइंट फोर एट हमारे पास डेज आ जाएंगे जिसमें बच्चे अब्सेंटीज रहे। ठीक है, ये हमने आपको directmethod कराया था। अब हम आपको assumed mean method से ये हल करा रहे हैं। देखिए assumed mean method, ये हम कल्पित विधि से बच्चों हल करेंगे। और यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारे पास सेम एफ आई है, ये एक्स आई, और यहाँ पर हम डी आई फाइंड आउट करेंगे और यहाँ एफ आई डी आई। ठीक है, ये classmark है हमारा, इसे हम वर्ग चिन्ह भी बोलते हैं। ठीक है, और डिफरेंस उसी तरह हमने सब में अलग-अलग निकालना है। एक्स आई ये थ्री, सिक्सटीन का ये आ जाएगा एट, ये ट्वेंटी फोर का आ जाएगा ट्वेल्व, और इसका आ जाएगा थर्टी फोर का सेवनटीन, फोर्टी एट का आ जाएगा ट्वेंटी फोर, सिक्सटी सिक्स का आ जाएगा थर्टी थ्री, और ये आ जाएगा थर्टी नाइन। और one two three four five six seven, seven and one eight, eight का half four, one two three four, four term को हमने यहाँ पे सर्कल कर लिया, उसके सामने का ज़ीरो। अब यहाँ देखिए कैसे फाइंड आउट करते हैं हम, एक्स आई माइनस ए। अब इसमें थ्री माइनस सेवनटीन करेंगे कितना आ जाएगा minus fourteen, eight minus seventeen करेंगे कितना आ जाएगा minus nine, twelve minus seventeen करेंगे कितना आ जाएगा माइनस फाइव। इनमें डिफरेंस सेम नहीं है इसलिए हमें अलग-अलग लेना पड़ रहा है। ट्वेंटी फोर में से सेवनटीन लेस करेंगे ये हमारे पास आ जाएगा सेवन, और थर्टी थ्री में से सेवनटीन लेस करेंगे आ जाएंगे सिक्सटीन, और ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी टू। ये हमने अलग-अलग सेपरेटली कर लिया। अब एक्स आई डी आई निकालना है तो ये हमारा कितना है वन फिफ्टी फोर, ठीक है, ये आ जाएगा minus ninety, minus thirty five, ये ज़ीरो, ये ट्वेंटी एट, ये फोर्टी एट और ये ट्वेंटी टू। इनको अलग प्लस कर लेते हैं, देखिए आ जाएगा नाइन, और ये आ गया हमारे पास सेवन, और, और ये आ जाएगा हमारे पास two, minus two seventy nine, ये आ जाएगा सोलह और दो अठारह का आठ लगा एक, छः और एक सात और दो नौ। इन दोनों को लेस करते हैं आ जाएगा वन, और आ जाएगा एट, ये आ जाएगा one, minus one eighty eight और ये हमारे पास फोर्टी टोटल दिया है। एक्स बार वही हमारे पास तरीका A plus sigma F I D I upon sigma F I. A कितना आ जाएगा हमारा seventeen plus minus one eighty one upon forty, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा seventeen minus one eighteen point one upon four. ठीक है, इसको डिवाइड करते हैं, देखिए ये हमारे पास आ जाएगा सेवनटीन माइनस फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है, और फिर बचा हमारे पास टू ट्वेंटी वन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फिर वन लगभग टू, तो ये इसको लेस करेंगे तो हम क्या आएगा हमारे पास एट फोर और ये आ गया ट्वेल्व, ट्वेल्व पॉइंट फोर एट। ये हमारे पास ट्वेल्व पॉइंट फोर एट पिछले वाले की तरह, उसमें भी हमारे पास ट्वेल्व पॉइंट फोर एट आया था, यहाँ पे भी हमारे पास ट्वेल्व पॉइंट फोर एट ये assumed mean method.